<clears throat> ओ आ गए आप लोग। तो hello gamer, it is me cellzo, और आज हम फिर से खेलने वाले Raft. और भाई यहाँ पर आपने पिछली वीडियो में देखा होगा कि भाई यहाँ पर हमने काफ़ी कुछ बना लिया है। आ, मतलब काफ़ी कुछ तो नहीं, लेकिन खाने का बंदोबस्त हो चुका है, पीने का पानी का बंदोबस्त हो चुका है, और इसमें हम छोटे मोटे सामान रख सकते हैं। तो अभी तो इसमें फिलहाल मैंने कुछ भी नहीं रखा है क्योंकि मेरे पास कुछ खास नहीं है। तो आज हम यहाँ पर क्या करने वाले भाई, आज हम यहाँ पर सबसे पहले तो खाना खाने वाले क्योंकि हमें भूख बहुत जोर के लग रही है, और उसके बाद यहाँ पर पीने वाले पानी क्योंकि भाई मेरे को काफ़ी टाइम से प्यास लग रही है। एक मिनट, आगे तरफ एक आइलैंड है। वो तो आज हम एक आइलैंड में जाएंगे। हालांकि पिछली वाली भी हम गए थे, लेकिन पता नहीं हमारी बोट रुक क्यों नहीं रही आइलैंड में, तो उसका कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। फिलहाल भाई यहाँ पर हमने एक मछली पकड़ ली है तो उसको फटाफट भूनने के लिए लगा देते हैं। लेकिन एक मिनट भाई, यहाँ पर ये पीस टूटा हुआ है, लगता है शार्क ने इसको तोड़ दिया होगा। तो प्लैंक वगैरह है क्या मेरे पास? अरे यार मेरे पास प्लैंक तो है लेकिन प्लास्टिक नहीं है, तो मुझे प्लास्टिक भी चाहिए उस चीज़ को बनाने के लिए। फिलहाल भाई यहाँ पर मेरी जो इन्वेंट्री है ना पूरी फुल है, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं कौन सी चीज़ कहाँ रखूँ। ओ नीचे की तरफ डॉल्फिन भी है, क्या आपने देखी क्या नीचे डॉल्फिन भी घूम रही है? ओ भाई डॉल्फिन तो बहुत प्यारी होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा आक्रामक भी होती है। आक्रामक बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मतलब गुस्सैल भी होती है अगर उन्हें ज़्यादा छेड़ा जाए तो। तो फिलहाल मैं तो बिल्कुल भी छेड़ने वाला नहीं हूँ। फिलहाल भाई यहाँ पर हमने अपने खाना का बंदोबस्त करना है, पीने का बंदोबस्त करना है, और उसके बाद यहाँ पर हमें जा ओ भाई शार्क थी कि कौन थी ये भाई, पता भी नहीं लगता इतने मछलियों में भाई शार्क थी या डॉल्फिन थी, डर भी लगा रहता है भाई। और हाँ मैं आपको बताने भूल गया, कल रात यहाँ पर आया था तूफान, मतलब बहुत ही खतरनाक तूफान आया था। मेरी बोट तो ना हवा में उड़ रही थी, मेरे को तो लगा था भाई मैं तो पानी में डूबूंगा, तो भाई मेरे को फटाफट से अपनी बोट को थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा ताकि बड़े बड़े तूफान को ये झेल सके, नहीं तो भाई यहाँ पर मेरी कल रात शामत लग जाती। फिलहाल मैंने यहाँ पर कुछ मछलियाँ भूनने को लगा दी है और पानी भी अपना यहाँ पर प्योरीफाई करने को लगा दिया है। तो अब हम जाने वाले हैं सामने की तरफ आइलैंड में। और भाई यहाँ पर आइलैंड पे जाने से पहले मुझे एंकर बनाना है। अब इसका यहाँ पर क्या काम है एंकर का, इसकी मदद से ना मैं अपनी बोट को भाई एक जगह रोक सकता हूँ, नहीं तो भाई हवा के बहाव से ना मेरी बोट तो पता नहीं कहाँ जाएगी, कहाँ मुझे भी नहीं मिलेगी। तो अभी तो फिलहाल पैडल मार के मैं इसको आगे की तरफ ले जाता हूँ आइलैंड की तरफ। ओ ये तो भाई बहुत बढ़िया काम करता है पैडल, लेकिन भाई यहाँ पर ज़्यादातर अगर मैं पैडल को यूज़ करूँगा ना तो ये ख़त्म हो जाएगा। खैर वो तो हम बाद में बना लेंगे, लेकिन इसकी मदद से हम काफ़ी चीज़ों को भाई ऐसे पकड़ सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है। फिलहाल हमको यहाँ पर भाई एंकर बनाना था। पिछली बारी भाई मैं कितने टापुओं में गया लेकिन मेरी बोट वहाँ रुकी नहीं रही थी, क्योंकि भाई यहाँ पर मैंने एंकर ही नहीं बनाया था, जिसकी मदद से मेरी बोट कभी यहाँ कभी वहाँ। फिलहाल एक मिनट, मेरे पास कितने ज़्यादा स्टोन है, ज़्यादा स्टोन नहीं है मेरे पास। एक मिनट यार, आगे तरफ आप देख रहे हो बोट है कि क्या, मेरे को नहीं पता। हाँ फिलहाल भाई मेरे पास अभी कुछ ऐसा भी नहीं है कि मैं उस बोट तक जा सकूं, हालांकि मैं बस उसको दूर से देख सकता हूं। तो अगर मेरे पास यहाँ पर पैडल होता ना अच्छे वाला तो मैं इतनी दूर तक तो चला जाता, लेकिन पैडल भी मेरे पास बहुत ही अभी थकेला सा है तो उसका कुछ नहीं कर सकते। फिलहाल भाई यहाँ पर खाने का बंदोबस्त हो गया, तो पहले फिश खाई जाए, अपनी भूख को शांत करी जाए, क्योंकि भूख बहुत जोर के लग रही है और प्यास भी लग रही है। लेकिन भाई कम से कम हमने यहाँ पर अपने खाने पीने का बंदोबस्त कर लिया, क्योंकि अगर आप भाई समुद्र में खो जाओगे ना तो भाई पीने का बंदोबस्त, खाने का बंदोबस्त मेन चीज़ है। तो यहाँ पर हमको भाई एंकर बनाने के लिए चार स्टोन चाहिए, मेरे पास अभी तीन है, तो एक स्टोन बनाना पड़ेगा। फिलहाल यहाँ पर हम और क्या क्या बना सकते हैं। नेल किस काम आएगा, ये रोप बना लेते हैं, रोप नहीं क्या बनाए मेरे को समझ में भी नहीं आ रहा बनाऊँ क्या, क्योंकि मुझे यहाँ पर कुछ भी नहीं पता कि मुझे किस चीज़ की कहाँ पर लोड पड़ेगी, क्योंकि अभी तक भाई ये मैंने पहली बारी खेली है, मुझे कुछ भी नहीं पता। फिलहाल हमारा आइलैंड हमसे बहुत दूर है और बातों ही बातों में हमारा आइलैंड चला गया। देखो भाई मैं क्या बोलूँ यार, मेरे को चाहिए था कि आज रात मैं भाई किसी आइलैंड में बिताऊं। मैं भाई कम से कम तीन दिन से समुद्र में घूम रहा हूँ, समुद्र में मैंने अभी तक ना कोई भी, ओहो भाई भाई जब भी मैं शार्क को देखता हूँ ना मेरी तो भाई फटके चार होती है, लगता है कभी भी हम पे हमला कर देगा भाई। हमेशा वो भाई नीचे मंडराता रहता है, भाग जा भाई कहीं और चला जा। अगर मेरे बस में हुआ ना तो मैं शार्क का भी शिकार करना चाहूंगा, क्योंकि यार ये ओ देखो भाई बहुत ज्यादा डराती है यार, इतना कौन डराता है भाई, हमला करना है कर ले, नहीं तो भाई। और डर भी मेरे को पता क्या है, क्योंकि यार ये ना एकदम से हमला करती है और पूरी फट्टी की फट्टी ले जाती है, तो भाई डर तो लगता ही है। तो अभी हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं भाई, आज मेरा सबसे ज़्यादा मेन जो मकसद है कि हम किसी आइलैंड में जाएं, क्योंकि भाई आइलैंड में जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वहाँ से हमें काफ़ी कुछ मिल सकता है, जैसे जंगली जानवर अगर कोई होगा, खाने का सामान मिल सकता है, फ्रूट वगैरह। ओ, ओ भाई, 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 निकाल निकाल हथियार, मार साले को, मार, निकल यहाँ से, अरे छोड़ दे डायन। देखो भाई इसने पूरा का पूरा खराब कर दिया, अब उसको रिपेयर करना पड़ेगा यार। ये चीज बड़ी बेकार है यार भाई, मेरे को छोड़ के चला जा तू कहीं और, किसी और के पास चल जा यार, जा ही नहीं रहा भाई, कितने टाइम से मेरे पीछे पड़ा है पागलों की तरह, मेरी बोट पे हमला करता जा रहा है। फिलहाल भाई यहाँ पर मैंने एक और एक फिश रख दी, बड़ी छोटी फिश है यार ये, इससे मेरा पेट कुछ खास नहीं बढ़ेगा। और हाँ मुझे एक और एक बात याद आई कि अगर भाई यहाँ पर मैं बड़े बड़े आइलैंड में जाऊंगा ना तो वहां से मुझे जंगली जानवर भी मिल सकते हैं।
लाइक जैसे कि यहाँ पर मेरे को डियर मिल सकता है, बकरियां मिल सकती है, मुर्गे मिल सकते हैं, शायद से मुझे ज़्यादा लगता है ऐसी चीज़ें मिल सकती है। तो भाई हमको फटाफट किसी आइलैंड में जाना होगा और साथ साथ भाई वहाँ से हमको पीने का पानी मिल सकता है और यहाँ पर फ्रूट वगैरह भी है। जहाँ तक मैंने देखा था कि यहाँ पर हमको फ्रूट वगैरह भी मिल सकते हैं, जैसे नारियल के पेड़ बहुत होते हैं इस जगह में, तो नारियल मिल सकते हैं हमें और नारियल से हमें मिल सकता है ऑयल मिल सकता है और यहाँ पर पीने का पानी मिल सकता है और भूख भी हमारी शांत हो सकती है। तो ये सब कुछ हमें मिल सकता है सिर्फ और सिर्फ आइलैंड से। यहाँ पर अगर हम समुद्र में रहेंगे तो बस मछलियाँ खा खा के ना मुझे लगता है मैं मछली जैसा हो जाऊंगा, इसलिए भाई मैं बिल्कुल भी यहाँ पर अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। तो आज हमारा मेन मकसद जो यही है कि हम किसी आइलैंड में जाएं। फिलहाल अभी तो हमारे पास यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और हाँ, यहाँ पर ना भाई तूफान जब आता है, जैसे कल आया था, मैंने भाई वीडियो रिकॉर्ड नहीं करी, मैं आपको दिखाता। अगर आज रात आएगा मैं आपको दिखाऊंगा भाई। मैं डूबते डूबते बचाओ, मेरी ये जो बोट है ना नैया छोटी सी, भाई पूरी की पूरी टेढ़ी हो गई थी और भाई मेरे पे शार्क ने हमला तक कर दिया था, मैं पानी के अंदर डूब गया था। ओ भाई मेरे को पता है मैं कैसे बचाऊं उस टाइम, भाई वो मैं दोबारा नहीं करना चाहता भाई, जो मर्जी हो जाए। फिलहाल भाई मैं क्या सोच रहा हूँ ना कि यहाँ पर मैं ना कुछ ऐसी भी चीज बना लूँ कि यहाँ पर ना मैं अपनी बोट में ना खेती बाड़ी भी कर सकता हूँ। खेती, एक मिनट, आप देख लो बोट कितनी हिल रही है। दे, ओ वो वो ओ तेरे की, यहाँ पर लगता है तूफान आ गया है। ओ बोट देखो कितनी ज्यादा हिल रही है भाई आगे पीछे। अगर भाई गलत बैलेंस हुआ ना मेरी बोट पलट भी सकती है, इसलिए मुझे बीच बीच में रहना पड़ेगा भाई। ओ भाई आप देख रहे हो, ओ भाई बीच में रहना पड़ेगा, बीच में रहना पड़ेगा, बीच में नहीं रहा तो शायद से बोट पलट सकती है, जैसे कल पलटी थी। और मौसम देखो कितना ज्यादा खतरनाक हो रहा है। ओ भाई बोट भाई मेरे को, ओ शार्क आ रही है, शार्क आ रही है, ये हमला करेगी क्या? नहीं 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 नहीं, इसको लग रहा भाई मेरी बोट कभी पलट सकती है, इसलिए मेरे आसपास घूम रही है ना। मुराद कहीं की दूर चले जाए यहाँ से भाई, मेरे को डरा रही है यार वो तो। भाई हाँ ऐसी कुछ हुआ था, लेकिन ये सब हुआ था रात के वक्त, और अभी तो खैर सुबह है तो इतना टेंशन की बात नहीं है, लेकिन रात के वक्त ये सीन नजर आ, ओ बारिश भी होती है क्या इसमें? ओ भाई ये तो बारिश भी होती है, लेकिन इसमें तो आग लग रही है चूल्हे में, तो कैसी बारिश है ये? क्या बारिश है जिसमें चूल्हे में भी आग लग रही है? खैर बारिश भी होती है तो और ज़्यादा बढ़िया, क्योंकि अगर हम यहाँ पर पौधे उगा सकते हैं तो बारिश बहुत बढ़िया उनके लिए। तो हम एंकर फटाफट से रख लेते हैं अपने पास। ठीक है भाई हमने एंकर बना लिया है। तो अब इसको क्या काम कहाँ पर लगाए, इसको कैसे लगाते हैं मुझे कुछ भी नहीं पता, इसे कैसे लगाते हैं। तो एक मिनट, एंकर मैंने निकाल दिया, यहाँ लगा सकते हैं। ठीक है भाई यहाँ पर हमने एंकर को लगा दिया है। तो इसका यूज़ कैसे करते हैं वो मुझे नहीं पता है, वो हम बाद में पता करेंगे। फिलहाल यहाँ पर मुझे दूर दूर तक कोई भी आइलैंड नहीं दिख रहा है। तो अभी तो हम भाई बीच समुद्र में फंसे हुए और चल रहा है बहुत तगड़ा तूफान। भाई लहरें देख रहे हो आप किस तरह उड़ रही है हवा में। मेरी बोट देखो कितनी टेढ़ी हो रही, देख रहे हो आप? ओ पानी में चला, ओ देखा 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 आपने?
तो ये चीज़ हो रही थी कि मेरी बोट ना मेरे को भी आगे पीछे होना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए, नहीं तो मेरी बोट डूब जाएगी। बोट कह रहा हूँ मैं, बोट तो है भी नहीं है, एक फट्टा है बस। तो हाँ, इससे बचना बहुत मुश्किल है। तो फटाफट भाई हम थोड़ा वेट कर लेते तूफान के ढल जाने का, क्योंकि तूफान एकदम ही तेज चल रहा है फिलहाल। अभी तो काफ़ी कम है कल के मुकाबले, कल तो बहुत ज़्यादा तेज था और रात हो रही थी पूरी। तो भाई मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाई है, शुक्र मनाओ। तो अभी ये तूफान ढलने का वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं हमें यहाँ पर कोई आइलैंड मिल गया तो बहुत ज़्यादा बढ़िया होगा हमारे लिए। तो गाइस भाई यहाँ पर तूफान पूरी तरीके से शांत हो चुका है, तो अब जाके भाई यहाँ पर थोड़ी सांस पर सांस आई और सुबह भी हो चुकी है, क्योंकि कल पूरी रात तूफान आता रहा, बड़ी मुश्किल से तूफान शांत हुआ और हम भी अब थोड़े स्टेबल हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि भाई यहाँ पर ना मुझे थोड़ी खेती बाड़ी भी कर लेनी चाहिए, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर काफ़ी आलू भी है, तो खेती बाड़ी शुरू कर लेते हैं, क्योंकि उससे भी हमें काफ़ी खाने को मिल जाएगा। तो कहाँ रखे इसको, बीच में ही रखते हैं, क्योंकि भाई बीच में रखना सबसे ज़्यादा बढ़िया है। तो ये तो हमने बना दिया है, अब इसमें कुछ हम बीज वगैरह डाल देते हैं। तो एक तो हमने डाल दिया और दो आलू भी थे मेरे पास, ठीक है, इनको भी डाल देते हैं, ई और ई, ठीक है भाई। अब यहाँ पर हमारे यहाँ पर पौधे लगा दिए। अब हमको यहाँ पर मेरे ख्याल से थोड़ा वेट करना पड़ेगा और देखते हैं फिर कितना ये बनते, कितना टाइम लगता है। मुझे कुछ भी नहीं पता कि इनको हम कैसे ग्रो करवा सकते हैं, इनको पानी देना पड़ेगा या बिना पानी के ये उग जाएंगे, कुछ भी नहीं पता मुझे फिलहाल। तो वो सब धीरे धीरे पता लगेगा। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर पहले थोड़ा पानी उबाल लेता हूँ, क्योंकि पानी पूरा ख़त्म हो चुका है। और मछली को भी थोड़ा फ्राई करने पे लगा देते हैं, फ्राई कह रहा हूँ भुनने में लगा देते हैं। आ, खाना फटाफट बस हमेशा रेडी होना चाहिए हमारा, क्योंकि भाई भूख इसमें जब लगती है ना तो बंदे को भाई नानी याद आती है, एकदम से भूख लगती है इस बंदे को। तो भाई यहाँ पर पहले में हम थोड़ा खाना पीना रखते हैं। ओ दोबारा हमला कर रही है यार, एक मिनट एक मिनट, जल्दी हथियार निकाल। अरे नहीं यार, हथियार निकालने में बहुत टाइम लग जाता है। और ये जैसे जैसे, ओए ओ ये क्या था, ये क्या था भाई, पंछियां भी आती है क्या इसमें? भाई यहाँ पर ये पक्षी आके मेरा मेरे ख्याल से बीज वगैरह खा के जा रही थी क्या वो? भाई ये क्या है यार, इसमें क्या क्या हो रहा है मुझे बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा है। मेरे को लगा भाई यार अपना भाई मजे से यार बीज वगैरह लगाओ, पौधे वगैरह लगाओ, खाओ, लेकिन पौधे को खराब करने के लिए भी पक्षी को रखा हुआ है यार। ये लोग मुझे जीने नहीं देंगे। और ऊपर पक्षी घूमी जा रही है, घूमी जा रही है, ये क्या बकवास है यार। पहले तो वो शार्क मेरा दिमाग खराब करती है, अब उसके बाद ये पक्षी, यार दिमाग खराब हो रहा है। मतलब भाई यहाँ पर एक मुसीबत से मेरा पीछा नहीं छूटा तो दूसरी मुसीबत आ गई।
पक्षी भी यार यहाँ पर परेशान कर रही है। मतलब भाई हमने छोटे मोटे यार थोड़ी अभी खेती बाड़ी करनी शुरू करी है, यहाँ पर एक और एक पक्षी मेरा दिमाग खराब करने के लिए आ गई। यार क्या बात है यार ये। हाँ और बात एक और एक मेरे को याद आई कि कल रात काफी तगड़ा तूफान आया था, मतलब काफी तगड़ा। तो जो मैंने एंकर रखा था ना उसको भाई मैंने यहाँ पानी में घेर दिया था ताकि भाई हमारी जो बोट है एक जगह स्टेबल रहे, नहीं तो भाई मेरी बोट तो कभी यहाँ घूम रही थी कभी वहाँ घूम रही थी। तो तूफान से बचने के लिए मैंने अपने एंकर का यूज़ करा। और सबसे मज़े की बात पता है क्या है? सबसे मज़े की बात यहाँ पर यह है कि हम एंकर को खाली एक बार ही यूज़ कर सकते हैं, समझ रहे हो, एक बार ही यूज़ कर सकते हैं बस। देखो तो भाई यहाँ पर मुझको दोबारा से एंकर बनाना पड़ेगा। ये बात मेरे को बाद में पता लगेगी कि भाई यहाँ पर एंकर को हम बस एक बार यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद वो कबाड़ है तो उसको फेंकना पड़ता है। तो क्या बकवास है यार ये। तो सामने की तरफ एक और एक आइलैंड है और वहां पर हमको जाना है, लेकिन एंकर बनाने के लिए हमारे पास यहाँ पर पत्थर नहीं है और पत्थर मेरे को चाहिए होंगे, डब्बों में से मिल जाएगा वैसे पत्थर, लेकिन आइलैंड एकदम पास है और मेरे को फटाफट कराना बनाना पड़ेगा, कराना बनाना पड़ेगा, क्या बोल रहा हूँ, बनाना पड़ेगा ना। तो इसमें तो आलू है और आलू से याद आया भाई हमको अपने इसका भी ध्यान रखना है खेती बाड़ी का, नहीं तो भाई ये भी खराब कर देंगे पक्षी लोग। तो यार कुछ डब्बे डब्बे ही नहीं आ रहे मेरे को यार, फटाफट से यहाँ पर एंकर बनाना पड़ेगा ताकि हम सामने वाले आइलैंड में जा सके। तो काफ़ी खतरनाक आइलैंड लग रहा है मेरे को, काफ़ी कुछ हमें मिल सकता है उसके पास जाके ना। एक मिनट में थोड़ा पैडल मार के थोड़ा पास ले जाने की कोशिश करता हूँ, क्या पता इसी से हमको थोड़ी मदद मिल जाए, हमको खड़ाने की लोड़ ही ना पड़े अपने बोट को एंकर के ज़रिए। ऐसा हो सकता है तो बढ़िया रहेगा, लेकिन ज़्यादा मुझे पता है हमको एंकर बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो भाई हमारी बोट पता नहीं समुद्र में कहीं भी खो सकती है। तो इसका भी हमको ध्यान रखना है, कहीं भाई मैं जाऊँ आइलैंड के अंदर सामान ढूंढने के लिए और मेरी बोट हवा में घूम रही है, मतलब समुद्र में ही कहीं घूम गई हो, फिर भाई मेरा पूरा का पूरा जितनी भी मेहनत करी वो सबके सब खराब होगी, क्योंकि अगर मैं एक बार भी मरता हूँ ना मेरा पूरा सेटअप खराब हो जाएगा, जो भी मैंने रखा, मैं बिल्कुल जीरो में आ जाऊंगा। तो ये बोट आगे चढ़ रही कि चढ़ रही, हम आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे, कि हम बस खाली पैडल ही मारी जा रहे हैं? आ, मेरे को नहीं लगता भाई हम आगे की तरफ जा भी रहे और पैडल भी खत्म होने वाला है। नहीं नहीं आगे जा रहे जा रहे जा रहे, कोशिश करती रहनी चाहिए, चलते जाओ चलते जाओ। नहीं शायद से मेरे को लगता नहीं हम आगे तरफ जा रहे हैं, हम बस फालतू में अपने पैडल को बर्बाद कर रहे हैं और अपनी एनर्जी भी कि काम बन रहा है, बन रहा है क्या काम, मेरे को समझ भी नहीं आ रहा। बोट एक ही जगह रुकी हुई है कि आगे भी चढ़ रही है? नहीं नहीं मेरे को नहीं लगता हम आगे की तरफ चल रहे हैं, हम एक ही जगह खड़े हुए। ओ यार शार्क भाई तू डरा मत यार, डरा मत, अभी भी मैं जिंदा हूँ और ऊपर हूँ, ठीक है। जब मैं नीचे गिर जाऊंगा पानी में तब मेरे को खाने आई हो। दिमाग खराब कर रही है यार, हमेशा घूमती रहती है। लेकिन हम आगे की तरफ चल रहे हैं कि नहीं चल रहे मेरे को इतना नहीं पता लग रहा, लेकिन चल रहे होंगे तो बहुत धीरे धीरे चल रहे हैं क्या? नहीं नहीं हम नहीं जा सकते भाई, हमारी बोट देखो हिल ही नहीं रही है, बहाव दूसरी साइड है यार। देखो देखो देखो, देखा मैंने, ओ भाग भाग, यार ये तो पीछे ही पड़ गए। शार्क से ज्यादा खतरनाक तो वो पक्षी है यार। मैं थोड़ी देर के लिए क्या उड़ता हूँ, वो तो भाई मेरे जितने भी यहाँ पर थोड़े से मैंने वो लगा रखे, खेती बाड़ी कर रखे, उन्हीं को खाने के लिए आए थे। कम से कम फसल को उगने तो दो भाई, जो मैंने लगाया उसको उगने तो दो, उसके बाद खा लेना। दिमाग खराब। ओ तो मेरे ख्याल से मेरे को ना इनको पानी देना पड़ेगा, मेरे को ज्यादा लगता है फ्रेश पानी देना पड़ेगा पौधों को, तब जाके जो मेरे बीज उगाए थे आलू के वो भाई पूरे तरीके से बड़े हो पाएंगे। क्योंकि अभी ना उसमें फ्रेश वाटर नहीं डाला, खाली मैंने बीजों को ना आ, मट्टी में थोड़ा सा दबा के रख दिया है और उनको थोड़ा पानी वगैरह भी देना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपको पता ही है कि भाई पौधों को पानी कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पर दोबारा से शार्क ने अटैक कर दिया यार, ये बहुत ज़्यादा हरामी शार्क है भाई यार, छोड़ दे मेरा पिज्जा। मेरे को कम से कम अपने थोड़ा ये बेस तो बड़ा करें, तो अभी बेस मेरा बहुत छोटा है, बहुत छोटा बेस है। फिलहाल यहाँ पर मैंने एक और एक स्टोरेज बना लिया जिसमें मैं यार मछली वगैरह खाने पीने का सामान रखूँ, क्योंकि भाई अभी तक मेरे पास यहाँ पर जो स्टोरेज है उसमें मैं फालतू के सामान रख रहा हूँ। मतलब अभी तो फिलहाल मैंने कुछ भी डिसाइड नहीं करा है कहाँ पर मैं क्या रखूँगा, क्योंकि मेरे पास अभी कुछ ज़्यादा है ही नहीं, क्योंकि मेरे को अभी खाने में भूख लगती रहती है तो स्टोर करने की तो बात ही नहीं है। और पीने का पानी को हम कहाँ स्टोर कर सकते हैं, हाँ वो भी मैं रखना भूल गया यार। पीने के पानी को हम कहाँ स्टोर करके रख सकते हैं, क्या हम बोतल बना सकते हैं इसमें? तो बोतल में पानी भर के रख देंगे तो हमको यहाँ पर बार बार पानी गर्म करने की लोड़ ही नहीं है। एक मिनट में इसको थोड़ा और बड़ा कर लूँ यार। धीरे धीरे हमको ना अपने बेस को भी बड़ा करना है यार, क्योंकि छोटे बेस में ना यार जो हमारी शार्क है उससे बहुत खतरा है हमें। तो एक मिनट हम यहाँ पर थोड़ा और प्लास्टिक ले लेते हैं, हमको एंकर भी बनाना है और हमको जल्दी से जल्दी किसी आइलैंड में भी जाना है, क्योंकि भाई जाना जरूरी है। तो गाइस भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद, मतलब काफ़ी ज़्यादा, अरे यार ये बार बार क्यों परेशान कर रहे हैं यार, ऐसे तो भाई ये मेरी फसल को ख़राब कर देंगे। तो हमको फटाफट से एक आइलैंड में जाना है, तो उसके लिए भाई यहाँ पर हम बनाने वाले एक सेल, ठीक है। अब इसका यहाँ पर क्या काम होता है भाई, इससे ना जो मेरी बोट को थोड़ी रफ्तार मिलेगी। हालांकि जहाँ पर हवा है ना, हम ये उसी डायरेक्शन में जाएगी, तो हम उसको फटाफट से बना लेते हैं। तो इसको यहाँ रखते हैं, सबसे बढ़िया रहेगा। तो भाई अब इसका यहाँ पर क्या काम है, देखो यहाँ पर जैसी हवा चल रही है, देखो भाई अब ये हमारी बोट ना काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। तो अब जिस डायरेक्शन में हमें बढ़ना है हमको उधर उसको घुमाना पड़ेगा। तो एक बार बस मेरे को यहाँ पर कोई आइलैंड दिख जाए तो उसके बाद भाई हम जाएंगे उस आइलैंड की तरफ, ठीक है। तो ये आपने बड़ी बड़ी शिप में देखा होगा, तो अब ये है मेरी छोटी सी बोट में, और इसके सहारे भाई हमारी जो रफ्तार है वो होने वाली है तेज, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर मुझे कोई आइलैंड तो नहीं दिख रहा है, लेकिन तब भी हमने इसको बना लिया ताकि फ्यूचर में हम इसका यूज़ कर सके।
तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है भाई ये, ठीक है। तो मुझे अभी पता नहीं इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, बस मैं इसको ट्राई कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ, क्योंकि सब कुछ नया है मेरे लिए, बिल्कुल ही नया है। तो इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं, ऐसे घूमता है ये, ठीक है ठीक है। तो आइलैंड वगैरह मुझे कहीं भी नहीं दिख रहा है, पता नहीं सारे आइलैंड कहाँ चले गए। और हाँ, यहाँ पर मुझे एंकर अभी भी मैंने नहीं बनाया, तो उसको भी बनाना पड़ेगा। एक स्टोन मुझे मिल गया, मुझे चार स्टोन चाहिए यार। एक तो यहाँ पर स्टोन ही नहीं मिलते भाई, पता नहीं क्या चीज़ है। स्टोन मिल जाए ना मेरे को ढेर सारे, तो यहाँ पर मैं एंकर भी बना लूँगा। और यहाँ पर कोई मुझे आइलैंड भी नहीं दिख रहा यार, आइलैंड ही नहीं दिख रहा। कोई आइलैंड दिखेगा तब तो मैं जाऊँगा उस आइलैंड में। तो एंकर तो मैंने बनाया नहीं है, लेकिन तब भी मैं ट्राई करूंगा कि उसके बिना अगर हमारी बोट रुकती है तो बहुत फायदा है हमारे लिए। ओ, ओ यहाँ पर दोबारा हमला करने के लिए ये आ गया, अरे भाग यहाँ से। ओ मेरा हथियार भी टूट गया, अरे नहीं अब तो ये खाई जाएगी, मैं हथियार बनाना पड़ेगा फटाफट। अरे यार मैंने ध्यान नहीं दिया कि मेरा हथियार खत्म होने वाला है, और जैसे ही मैंने उसको एक बारी मारा मेरा हथियार टूट गया। खैर कोई बात नहीं, ज़्यादा हमें यहाँ पर नुकसान नहीं हुआ है, हमको बस यहाँ पर एक फट्टा लगाना पड़ेगा, उसके बाद सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। तो रात दोबारा से हो चुकी है, मेरे ख्याल से मेरी यहाँ पर चौथी रात है। देख रहे हो ना आप टाइम कैसे निकलता है, चार दिन से भाई मैं समुद्र में पागलों की तरह घूम रहा हूँ। हालांकि शुरू शुरू में ओ ओ आइलैंड दिख गया मुझे, सामने की तरफ आइलैंड है, वो ये हुई ना बात। तो चलो भाई काम पे लग जाते हैं। सबसे पहले भाई हम पकड़ते हैं यहाँ पे मछली, ठीक है। एक मिनट, एक ये क्या हुआ, मैंने मछली पकड़ ली ना, एक और दोबारा पकड़ते हैं। नहीं यार यार दूर फेंकना पड़ेगा उसको। तो अभी हम जाने वाले आइलैंड की तरफ भाई, हवा भी उसी तरफ है तो हमको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। तो फाइनली अभी हम जाने वाले आइलैंड पे, देख रहे हो आप सामने की तरफ। तो एक मिनट, यहाँ पर मैं पहले तो भाई मछलियों को भूनने के लिए लगा देता हूँ, क्योंकि मुझे भूख लग रही है बड़ी जोर के। और बस देखते हो उसको कैसे चलाते हैं, मेरे को तो ये भी नहीं पता। और एक मिनट, मेरे को यहाँ पर एक और एक काम करना है कि यहाँ पर ये जो मैंने पौधे लगाए ना, ये पता नहीं उग क्यों नहीं रही है। तो मेरे ख्याल से मेरे को इनको फ्रेश पानी देना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पर ये ग्रो होंगे। तो फ्रेश पानी देना पड़ेगा इनको, मतलब भाई समुद्र का पानी नहीं दे सकता, नहीं तो ये भाई उगेंगे ही नहीं। तो यहाँ पर मुझे इनको फ्रेश पानी देना पड़ेगा। एक तो पानी की इतनी ज़्यादा किल्लत है और इनको भी देना पड़ेगा, ये तो बेकार बात है। तो फिलहाल भाई इनको मैंने यहाँ पर फ्रेश पानी दे दिया। तो अब हम यहाँ पर थोड़ी देर का वेट करते हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से भाई इसको मैंने ऐसे ही रखा था और ये उग नहीं रहा था, तो मैंने थोड़ा चेक करा, तब पता लगा कि भाई यहाँ पर हमको इसको फ्रेश पानी देना पड़ेगा, तभी ये पौधे बनेंगे और हम पहुंचने वाले आइलैंड की तरफ। फिलहाल भाई अब मैं यहाँ पर हो चुका हूँ कप्तान जैक स्पैरो, आप मुझे कह सकते हो, आ, नहीं कप्तान cellzo कह सकते हो। तो अब ये बोट का मालिक हूँ मैं, और मैं जहाँ बोलूँगा ये बोट वहीं जाएगी। एक मिनट भाई, भाई जाने वाले भाई, जाने वाले। हालांकि मैंने यहाँ पर एंकर नहीं बनाया, लेकिन तब भी हम ट्राई करते हैं एक बारी, क्या पता इससे बात बन जाए। और अगर बात बन जाएगी तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और आज हम पहली बारी जाएंगे एक आइलैंड में और देखेंगे भाई आइलैंड आखिरकार होता क्या है, क्या क्या होता है उसके अंदर। क्योंकि आपको पता है हम काफ़ी टाइम से भाई समुद्र में घूमे जा रहे हैं पागलों की तरह। तो फाइनली हम ज़मीन में जाएंगे और मज़ा लेंगे उस ज़मीन का। तो पहुंचने वाले किसी भी वक्त। एक मिनट, ये क्या हो रहा है? अरे भाई मेरे को लग रही है भूख, मेरे को तो पता ही नहीं था कि मेरे को भूख भी लग रही है। मैं भाई इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो गया ना आइलैंड को लेके कि मेरे को यही नहीं पता लगा मेरे को भूख भी बहुत लग रही है। तो फिश वैसे मैंने लगाई थी फ्राई करने को, तो वो बन चुकी है, तो खा लेते हैं और अपने आप को थोड़ी ताकत देते हैं। तो भाई फाइनली हमको यहाँ पर भूख भी शांत हो चुकी है और हम फाइनली पहुंच चुके हैं एक आइलैंड में। लेकिन हमारी ये यहाँ पर फंस तो नहीं गया क्या कहीं भाई? बोट ये भाग तो नहीं जाएगी? ये भी बड़ी टेंशन है यार। मेरे को पता नहीं है कि यार इससे भाई मेरी बोट रुकेगी कि नहीं रुकेगी। अगर नहीं रुकी तो भाई हम बहुत बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। और प्यास भी लगनी शुरू हो गया मेरे को, क्या हो रहा है एकदम से ही। एक मिनट थोड़ा शांत रहना पड़ेगा, पानी भी नहीं है मेरे पास और बोट भी फंस गई है यार। ये हो क्या रहा है एकदम से, ऐसे ना हो ये यार, ये फंस जाऊंगा मैं। मेरे को लगा आज तो भाई मैं गया। एक तो बोट यहाँ पर फंस चुकी है, काम नहीं कर रहा बिल्कुल भी। ऊपर से भाई यहाँ पर मेरे को लग रही बड़ी जोर के प्यास। और फाइनली भाई यहाँ पर हमने जो पानी था वो प्यूरिफाई कर लिया और पी भी लिया। तो अब जाके हमारे भाई यहाँ पर प्यास बुझ चुकी है और हमें अब सब कुछ सही सही दिखने लगा है। तो भाई ऐसे तो काम नहीं बन रहा है, ऊपर से मेरी बोट यहाँ पर घूमी जा रही है। तो हम एक काम करते हैं, पैडल से इसको रेत तक ले जाते हैं। हम ये कर सकते हैं ना, देखते हैं ये काम बनेगा या नहीं बनेगा। ओ बोट ना पलट जाए भाई। एक मिनट, ये क्या हो गया? अरे यार cellzo थोड़ा ध्यान से कर भाई, अगर यहाँ पर मैं मरा ना तो भाई यहाँ पर भाई मैं दोबारा से जीरो में आ जाऊंगा। तो ओ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो एक मिनट ट्राई करके देखते हैं। तो हम थोड़ा, अरे यार ये भाग ना जाए भाई, बोट मुझे लग रहा है भाग जाएगी, क्योंकि हमने यहाँ पर कोई एंकर वगैरह नहीं बनाया जो उसको एक जगह संभाल के रखे। तो एक मिनट, ओ यहाँ पर बोट एक ही जगह में टकी हुई है। तो हमको फटाफट देखते हैं यहाँ पर क्या क्या ले सकते हैं हम यहाँ पर। ओ काफी तरह के पौधे वगैरह है यहाँ पर यार, ये तो काफी ज्यादा बढ़िया बात होगी। ओ एक मिनट में यहाँ पर ना एक हथियार बना लेता हूँ। मुझे चाहिए यहाँ पर कुल्हाड़ी, पेड़ वगैरह काटने के लिए, क्योंकि इससे हमको प्लैंक वगैरह बहुत ज्यादा बना सकते हैं। एक मिनट यार, बोट ना भाग जाए यार, ये बोट भाग सकती है। और भाई यहाँ पर हमारे पौधे जो उगने भी शुरू हो चुके हैं, देख रहे हो आप भाई, पौधे भी उगने शुरू हो गए। देखो भाई छोटे छोटे पौधे हो चुके हैं, क्या बात है। अगर हम उनको फ्रेश पानी देते तभी ये उगते हैं। अब मैं समझा इसको। ओ अरे शार्क यहां तक आ चुकी है, इसको भगाना पड़ेगा। अभी तो हम आइलैंड में ये कैसे हमला कर रही है मेरे पे यार, क्या पागलपन है। हम तो अभी जमीन में, वो जमीन में भी हमला कर रही है।
बेशरम कहीं की। फिलहाल भाई यहाँ पर हमको एंकर फटाफट बनाना पड़ेगा, क्योंकि एंकर के बिना यहाँ पर काम नहीं चलने वाला है। क्योंकि यहाँ पर मेरी बोट किसी भी वक्त अगर फिसली ना तो भाई यहाँ पर तूफान इतनी तेज आ रहा है कि मेरे को भाई टाइम भी नहीं मिलेगा अपनी बोट में बैठने तक का, ठीक है। क्योंकि आपको आपको पता ही है एक सेकंड में कुछ भी हो जाता है। जैसे एक सेकंड में शार्क ने अटैक करके चली भी गई तो ऐसे भी हो सकता है कि भाई मेरी बोट एक सेकंड में कहाँ से कहाँ हो जाए, और जैसे ही मेरे से दूर पहुंची तो भाई सब खत्म, सब खत्म हो जाएगा, मैं जीरो में पहुंचूंगा। तो ये मैं बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूँ। तो हमको यहाँ पर एंकर बनाना पड़ेगा और हमको चाहिए यहाँ पर प्लैंक चाहिए। प्लैंक तो होगी हमारे पास मेरे ख्याल से। ओ फाइनली प्लैंक है तो हम एंकर बना सकते हैं। ओ बहुत ज़्यादा बढ़िया हो गया। तो एंकर हमने बना लिया है, तो अब हम इसको कहाँ पर रखें? एक ओ ये क्या हो गया बोट को यार, एक तो उसमें ना बोट पता नहीं कहाँ कहाँ घूमती रहती है। तो एंकर हमने बना लिया, तो अब एक मिनट, तो कहाँ रखे इसको? एक मिनट, कहाँ, यहाँ पर नहीं रख रहा ये, यहाँ पर भी नहीं रखे जा रहा इसको, तो यहाँ पर भी न, कहाँ रख सकते हैं इसको हम भाई? ओ यहाँ रख सकते हैं, ठीक है ठीक है भाई। एंकर को हमने रख दिया है, अब इसको चक के हम फेंकते हैं जमीन में, और इससे हमारी जो बोट है वो एक जगह स्टेबल तो रहेगी कम से कम। एक मिनट, ई से पिकअप करना है इसको, ठीक है, और यहाँ फेंकना है। All right all right, finally भाई यहाँ पर हमने एंकर लगा दिया है अपने बोट पे। और देखो भाई बोट कितनी ज्यादा हिल रही है, देख रहे हो कितना तगड़ा तूफान आ रहा है। बोट देखो हिल के कहीं और ना भाग जाए, इसलिए भाई यहाँ पर मैंने एंकर रख दिया। शुक्र है अब कम से कम बोट हिलेगी नहीं कुछ टाइम तक के लिए तो। और फाइनली यहाँ पर हमको बनाना है एक्स, और पत्थर चाहिए, पत्थर नहीं है मेरे पास, तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर एक्स वगैरह बाद में बनाएंगे। फिलहाल यहाँ पर सुबह भी होने वाली है और यहाँ पर हमारे पास पड़ा है पूरा का पूरा एक आइलैंड। तो देखते हैं यहाँ पर क्या क्या हमें मिल सकता है। यहाँ पर कोई जंगली जानवर मिल जाएंगे तो बहुत ज्यादा बढ़िया। ओ पाइनएप्पल, ओ पाइनएप्पल हमें मिल गया, इसे हम खा सकते हैं। क्या बात है, क्या बात है भाई, बहुत कुछ मिलने वाला है इसको भाई। हम रखने वाले अपने स्टोर के अंदर भाई, छुपा के रख देंगे ताकि इसको मैं जल्दी खत्म ना कर सकूं। और भाई यहाँ पर बीज वगैरह भी मिल रहे हैं, तो इससे हम क्या पता कोई पौधा वगैरह या पेड़ ही उगा सकते हो, कुछ भी हो सकता है, मुझे नहीं पता अभी यहाँ पर हम क्या क्या कर सकते हैं यार। तो अभी तो हमको पाइनएप्पल मिला है और देखते हैं यहाँ पर और क्या क्या हमें मिलेगा। ठीक है, एक काम करते हैं, पहले ये सब निकाल के रखते हैं साइड में यार। एक तो मैंने हर जगह ना भाई सामान यहाँ वहाँ बिखेरा हुआ है भाई, क्योंकि अब मेरे पास अभी इतना टाइम नहीं इन सबको मैं मैनेज करूँ। हम धीरे धीरे मैनेज करेंगे इन सबको। एक मिनट यार, यहाँ पर मैं पहले फ्राई करने को लगाता हूँ मछली, और एक मछली अपने पास रखता हूँ, उसे खा लेता हूँ क्योंकि भूख लग रही है। और इसके बाद यहाँ पर हम एक्सप्लोर करने वाले पूरे के पूरे आइलैंड को, देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलेगा। और हमारे प्लांट भी अब बन के रेडी हो चुके हैं, देख रहे हो आप।
तो भाई धीरे धीरे हमारा यहाँ पर जो गेम है और अच्छी होने वाली है और बेस हमारा खतरनाक होने वाला है। तो एक मिनट यार, यहाँ से पहले मैं अब थोड़ा पानी भी ना प्यूरिफाई करने को लगा देता हूँ। ठीक है भाई, तो ये सब प्यूरिफाई होते जाएंगे। अभी मेरे को यहाँ पर क्या काम है भाई, यहाँ पर मुझे एक्सप्लोर करना है अपने पूरे के पूरे आइलैंड को, देखना है यहाँ पर क्या क्या हमें मिल सकता है। फिलहाल पाइनएप्पल तो मुझे यहाँ पर मिल गया है, और ये रेड रोज़ किस लिए भाई, फ्लावर वगैरह का क्या काम है हमारे पास, क्या इसे भी हम कुछ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते मुझे नहीं पता। लेकिन जितना भी हमें जो जो सामान मिलेगा, एक मिनट ये क्या है, इसे हम तोड़ नहीं सकते क्या? नहीं इसे नहीं तोड़ सकते। तो क्या क्या है यहाँ पर, कुछ भी नहीं है क्या, बस इतना ही था क्या? अरे यार यहाँ पर मेरे को ना कुल्हाड़ी चाहिए थी यार, कुल्हाड़ी के लिए मुझे चाहिए स्टोन, और स्टोन नहीं है मेरे पास। और क्या करें, कुल्हाड़ी के बिना तो आइलैंड में जाना बेकार बात है, क्योंकि हम पेड़ वगैरह नहीं काट सकते। एक मिनट भाई, ये क्या है, वाटरमेलन। ओ भाई क्या बात है, वाटरमेलन हमारे पास है, तो इसको भी हम खा सकते हैं। उसके बीज को मेरे ख्याल से हम यूज कर सकते हैं ट्री वगैरह बनाने के लिए। तो ये, ओ नहीं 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 नहीं, पानी से निकल, पानी से निकल, नहीं तो भाई शार्क तुझे खा जाएगी। निकल निकल निकल, ये गलती कभी नहीं करनी भाई। पानी के अंदर शार्क है, और अभी आपने देखा कि भाई पानी जितना भी कम हो शार्क आ जाती है। खैर भाई यहाँ पर मैंने शुरू में आपको कहा था कि आज के दिन हम कोई ना कोई आइलैंड में जाएंगे, और आज के दिन हम पहुंच भी चुके हैं एक आइलैंड में। तो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना काफी होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बारी देख रहे या फिर छुप छुप के देख रहे और सब्सक्राइब नहीं कर ले तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, क्योंकि अगली वीडियो इससे भी ज्यादा खतरनाक होने वाली है। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।